So, Hey guys, Welcome back to my channel to Curious of Ops and Us So guys, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे बताना चाहूंगी कि आने वाले हर एक वीडियो में हैस चानल को प्रमोट करूंगी आपको मेरे हर एक वीडियो में एक कोड मिलेगा उस कोड को आपको कमेंट करना है तो रैंडमनी एक comment में pick up करूँगी और उस particular channel का as a promoted channel में उस channel का link या तो description में या तो community post में post कर दूँगी तो अगर आप interested हो तो आप इसमें participate कर सकते हो आपको कुछ नहीं करना है बस आपको जो code मिलेगा वीडियो में उसको आपको comment करना है लाश वीडियो में सबसे पहले comment किया था code को the knowledge and motivation चानल ने इस चानल का link आपको description में community post में और telegram चानल में मिल जाएगा इस चानल को आप जरूर check out करना अगर आप अपना चानल का access किसी और को देना चाहते हो भीना अपनी gmail id और password को share किये तो इस process को जानने के लिए वीडियो को end तक्स जरूर देथना PC में भी same process रहेगा लेकिन मैं आपको mobile में करके दिखाऊंगी because ज्यादा users mobile के हैं तो आपको क्या करना है पहले वाइटी स्टूडियो ब्राजर में open करना है desktop site enable करके उसके बाद आपको वाइटी स्टूडियो की settings open कर लेनी है वहाँ पर आपको यह सारे options दिखेंगे उन options म से आपको permissions पर क्लिक करना है उसके बाद आपको यहाँ पर invite को option दिखेगा आपको इस पर क्लिक करना है यहाँ पर आपको email ID दानली है जिसको आपको access देना है email ID दानले के बाद यहाँ पर अगर आप क्लिक करोगे तो आपको 5 options मिलेंगे जो है manager, editor, editor limited, viewer और viewer limited अगर आप किसी को manager का access देते हो तो वो किसी को भी add और remove कर सकता है और वो edit कर सकता है इसके बाद अगर आप किसी को editor बनाते हो तो वो edit कर सकता है members को वो add और remove नहीं कर सकता है लेकिन वो edit कर सकता है editor limited और viewer limited में options कम हो जाते हैं जैसे editor limited में वो edit तो कर पाएगा लेकिन वो revenue की information नहीं देख पाएगा वैसे ही viewer limited में वो edit नहीं कर पाएगा और revenue की information भी नहीं देख पाएगा आप यहाँ से किसी को manager बना सकते हो editor बना सकते हो या फिर editor limited viewer और viewer limited बना सकते हो यहाँ से एक option select करने के बाद और यहाँ पर email id एंटर करने के बाद आपको done पर क्लिक करके proceed कर देना है इस तरीके से आप permissions अलोग कर सकते हो बिना अपनी कोई ID पास्पर शेयर किए अगर वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक शेयर सब्स्राइब कर नमत भूंगा